तो हेलो दोस्तों VVA function में हम बात करें है max if formula की max if formula latest excel में तो है लेकि पुरान excel में नहीं है तो VVA के मदद से हम पुरान excel में 27, 10, 13, 16 में किस तरीके से max if का formula बनाएंगे यह VVA का code आज हम बताने जा रहे हैं तो जो लोग वीडियो को first time देख रहे हैं उनसे request है कि प्लीज मेरी वीडियो को like subscribe कर ले और चैनल को subscribe कर ले और सारे sequence ली वीडियो चाहिए तो मेरे mobile app को download करें mobile app का link मैंने इस वीडियो के decision box में दिया हुआ है और साथ में अभी देखिए online classes चली आप इस तरह से online classes देना चाहते लाइव interactive तो आप zoom app के थूरू ले सकते हैं इसके लिए आप मेरी website ipt india.com पे जाके demo class का form बढ़ सकते हैं मेरी website का complete URL में इस वीडियो के description में डाला हुआ है तो हम बात कर रहे है max if formula की देखिए अगर पुढ़ाने Excel की बात करें 2016 तक की बात करें तो हमारे पास sum if का formula है sum if का formula है जो की किसी particular persons के किसी particular record को यहां पर sum कर देता पूजा का total यहां पर sum करके दे दिया उसी तरीके से मान लीजे मुझे average चाहिए तो average if का formula है लेकिन आप 2019 की बात करें तो हमारे पास max का भी formula है जो की maximum number निकालता है साथ में max if का भी formula है जो की maximum number देता है किसी particular conditions के बिहाब में अब यहां पर question आता है कि max if का formula हम अपनी हिसाब से कैसे बनाएंगे समझें max if का formula हम अपनी हिसाब से कैसे बनाएंगे कि समझें आगे आपको सर्थ को कि दीविये में आपको देखने बड़ा सिंपल लग रहा है लेकिन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है max if का formula बनाना तो सबसे पहले हम function यहां formula define करते है rules में यहां देते है function उसके बाद यहां हम देते है max if का formula max if नहीं देता है max if का formula अल्लेडी है इसलिए यहां पर हमें देना है n as a range comma n as a variant and m as a again range तो तीन inputs यहां पर है मेरे पास मैं formula लगाऊंगा तो कुछ इस तरह से लगाऊंगा max if हमने select किया किसको name को कि इसमें जाओ पूजा को देखो और यहां पर जो value है इसका लो ठीक है तो यह formula लगाने के तरिका हुआ एक compile error आ गया हमने कहीं पर गलती किया है अचा एन नाम का दो reference नहीं हो सकता है आर करते है तो यह हमारा formula लग गया अब यहां पर क्या करना है कि जो पूजा वाली values है सारे values को मुझे एक एक करके यहां पर लेना है तो मैं क्या करूँगा यहां लगाओंगा कि for यहां पर एक और दोगा dim kaj range यहां करूँगा for i for each for each for each अच्छा इसमें in as a range इसमें दिया हुआ यह करने की जरूवत नहीं है in for each k in in इसी column कर लेना होगा अब यहां पर condition देना है मुझे कि if k dot value is equal to r then अब मुझे इसकी value नहीं उठा सकता क्योंकि value उठा कर रखेंगे तो उसमें से maximum कैसे लेंगे कोई sum बगड़ा तो करना नहीं है इसलिए मुझे इसका address उठाना है इसका address उठाना है तो हम क्या कर रहे हैं यहां पर हम एक message के लिए करते हैं dim m as a string m as a string और यहां m equal to हम करेंगे m के साथ हमने कॉमा का यूज किया और फिर यहां पर करेंगे cell cells cells में r.row हम लेते हैं k.row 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 और उसके बार हम यहां पर करते हैं m.column .address और यहां पर and if अब starting में कॉमा लगेगा तो हम यहां लास्ट में करते हैं m equal to right m में से lane m को minus . उसके बाद यहां हम करेंगे mx if equal to application .worksheet function .max .max और इस max में हम दे देते हैं m m range range m अब देखिया m already m m already तो यहां ले रखिया na यहां पर a कर देता हूँ address address कुछ error हो गई है result इसने 83 दिया यहां देखिए 83 है यहां भी 83 तो कैसे work कर रहा है चीज को समझे तो इसके लिए समझने सबसे पहले क्या किया हमने बोला कि n का यहां पर 3 inputs ले लिए ठीक है यहां पर variable refining किया हमने बोला कि 4 k in n मतलब कि हमने एक variable लिया कि range हमने बोला कि 4 each loop चले कहा जो हमने अपना match करने वाला परसुन दिया उसमें फिर हमने बोला k dat value equal to r मतलब कि जो one by one k की value है equal to r मतलब कि जो हमने match किया ओ हो तो क्या करे इसकी जो cell address है ओ ले विकास कि अगर value होगा तो string हो जाएगा न इस पे तो उसका उठाएगा ही नहीं हमें जितने number मिलेंगे उतने variable लेना पड़ जाएगा तो हमने सब का address उठा लिया तो जो max को मिल रहा है max को कुछ इस तरह से address मिल रहा है a1 comma sorry b है न b2 comma b5 comma b7 इस तरह से तो इस तरह से मिल रहा है hello Mr.Singh बोलिये sir जाहिद बात कर रहा हूं sir जैसे इसको address मिल रहा है ठीक है तो यह address के साथ value के से पिक रहा है मतलब मैंगा रेंज के अंदर में address लिख दिया आपको बताया था कि हम रेंज के अंदर में inverted comma के अंदर a1 comma b1 b2 इस तरह से दे सकते है हाँ इस तरह से ले रहा है क्योंकि हम रेंज के अंदर में एक वो डाला है एक मिर समझे इसको एक काम करता हूं इसको date कर देता हूं ठीक है अब देखें यहां पर हमने a कर दिया तो अब इसको एक बर run करता हूं तो ए देख रहे हैं आपको b4, b14, b16, b17 तो max formula के अंदर में एक जरूरी थोड़ी है कि आपको sequentially देना है आप इस तरह से भी दे सकते हो ना समझे तो सेम हमें procedure यहां अपलाया है कि मैंने सारे जो पूजा से match कर रहा है जैसे b2 हो गया उसके बाद पूजा b14 पर match कर रहा है तो जितने भी पूजा वाले addresses जो b column में थे उसको हमने उठा के a पर combine कर दिया फिर उसको हमने डाल दिया max formula के अंदर तो range को उस इस तरह से मिला इसने maximum number दे दिया और मतलब इस address में जो भी इसको maximum value मिली वो उसनो ठाप यहां पर आरक दी राइस सभी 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 और सर यह एक चीज और जैसे हमने a equal to a के साथ combining किया k.row है और m.column है k.row इसलिए किया क्योंकि basically क्या है कि हमें k की value है उठानी नहीं हमें k के mb वाले column की value ठानी है प्रॉलम ही है कि यहां इससे पहले की सारे चीजों में हमने अ बेब का यूज किया था इस ऑफसर का यूज किया था ना सर बट यहां पर प्रॉलम ही है कि ज़वरी नहीं हो इसके sequence हो सकता है कि कहीं और हो कितना column दूर का हो तो इसलिए हमने हमने हां पर input ले लिया हुआ है तो हमने problem ही है कि loop जो चल रहा है इसलिए हमने बोला कि जो लूप चल रहा है कि का जो जो रो नंबर लूप में है क्योंकि सर हमें एक जैक पता नहीं है कि अगर मालीजी कि वी 14 में मैच किया है तो बी 14 कैसे पिक करेंगा क्योंकि हमें यहां एम में पुरा पुरा कॉलम है अगर इसको में और उसको अफसे अगर यूज करते तो फिर वो एज एक से ही हो जाता आपको सिक्वेंस लेना पड़ता है कि चौता नंबर पास्टा नंबर पास्टा नंच अठाव में खुआ है तो मैं मैसेज देख पा रहा हूं हरिवान सिंह जी मुझसे पूच रहे थे कि वो किसी वेप साइट से डेटा कैसे उठाएंगे तो सर यह बेब स्केप की क्लासेज आगे क्लासेज है इसमें हम आपको नहीं बता पाएंगे तो इसकी रिरेटर में वीडियो जा आपको पुआइड कर दूँगा तो आप उसको देख लिजेगा यह लिए पाइड आपको वो किया था नीड हेल्प के नाम से नाम से ठीकिा के अपको नीड हुआ थी कहा था एम अपने आपको लुआ पने देखा था अपने मुछ रप्लाए इना मेरी ओफिस की थी इमिल अईडी तो आपने निक्ता है को प्रिप्सेट 0,1 है या या 1,0 ह कई सब्छाइं वो आपर कोडिंग करो गेना तो आपको मैं रिप्टाइब कर देता हूं